सर्मान खन के बिग बॉंस के अब तक कई सीजन आ चुके हैं बिग बॉंस का कोई सीजन हिट रहा, कोई फ्रॉप भी रहा हाला कि इसके बावजूद उनके कॉंट्वेर्शल रियालिटी शो के अगले सीजन का दर्शकों को बड़ी ही बेसबरिसे इंतजार रहता है बेकॉंस सीजन एटीन को लेकर भी फान्स एकसाइटिड हैं लेकिन लगता है के इस बार एक्टा कपूर ने सर्मान संपंगा लेने की ठान ली है जिहाँ खबरे हैं के इस बार बेकॉंस एटीन और लॉक अप टू में महा भिड़न थोती नजराई की खबरों में बताया जो रहा है के एक्टा कपूर भी अपने रियालिटी शो लॉक अप टू को उस समय ही ओनियर करने वाली है जब सर्मान खान का शो टीवी पर आएगा हाल ही में एक्टा ने होली के मौके पर लॉक अप टू को अगली 6 महीने के अंदर लानी की बात कही थी वही अप सियासर.com की रिपोर्ट की माने तो अब जब एक्टा कपूर ने अधिकारिक तोर पर ये एखलान कर ही दिया है कि लॉक अप का नया सीजन 6 महीने बाद आएगा तो ऐसे भी सोशल मीडिया पर ये चर्चाएं शुरू हो चुकी है कि क्या इप्दा कपूर दबांग खाल से पंगा लेंगी क्योंकि 6 महीने बाद सितंबर और अक्टूबर के बीच में ही सर्मान बिग बांस 18 को लेकर भी आएंगे यान कि ये दोनों ही शोज एक दूसरे के लांचिंग डेट के आसपास ही ओन एर किये जाएंगे ऐसे में साफ है कि दोनों शोग की टी आरपी में भारी टकर दो देखने को मिलने वाली है लेकिन सवाल ये भी अभी से उठखडा हुआ है कि कौन किस पर भारी पड़ेगा वैसे देखा जाए तो हर पार बेगॉंस का डंका ही सभी शोज पर खुब बचता है वहीं एकता का शो लॉक अप भी जनता में काफी पॉपलर है और इस वाल तो कहा जा रहा है कि ये शोओ OTT नहीं बलकि टीवी पर आएगा ऐसे में लॉक अप टू भी सर्मान के शोओ पर भारी पड़ सकता है खेर आब ये दो वक्त ही बताएगा कि कौन किस पर भारी पड़ेगा और कौन सा शोओ किस वक्त होगा